नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हम एक बार फिर आजिरें आप लोकों की सेवा में दोस्तो आज आयुर्वेट की एक और महत्रपूर ओस्दी के बारे में हम आपको जानकारी देने वाली हैं दोस्तो इस ओस्दी का नाम है जटा मांसी दोस्तो जटा मांसी जिसे नाडोस्टेयस जटा मांसी भी कहते हैं यह हिमाले शेत्र में पाए जाने वाली जड़ी बुटी है जो तनाव को कम करने संग्यानात्मक कार्य और नीन में सुधार लाने की समता के लिए खास करके जानी जाती है दोस्तो बजार में यह जड़ तेल और पाउडर के रूपने मिल जाती है इस पर किये गए शोद बतात इक चिकिस्सा जड़ी बुटी है जिसका उपयोग कई ओजदिय उद्यशियों के लिए प्राचिन समय से ही किया जा रहा है दोस्तो आयूरवेद में इसका उपयोग मिर्गी आवेक और हिस्टिरिया के लिए किया जाता है तो चलिए अब आपको बताते हैं इसके कुछ चम से रहात दिलाकर आपके मासी धर्म चक्र को नियमित बनाता है इसका उपयोग गर्बाशय की सफाई और सुजन के लिए किया जाता है दोस्तो जटमांसी स्वस्त अंडाशय के लिए प्रकरती का उपुहार है क्योंकि यह अंडाशय से इस्तरावित दो मुक्य हार्मोन एस् तंत्रिका कोशिकाओं में इस्तित एक एंजाइम होता है जो एसी टाइल कोलीन की क्रिया को रोक देता है जो सीखने और इस्मरती के लिए आवशक एक नियूरो ट्रांस्मेटर होता है तो दोस्तो एक अध्यन में पाया गया कि जातामांसी चुओ के दिमाग में 50 प्रतिश के संकायों को बढ़ाने में सायक होते हैं और मांसिक समस्याओं को खत्म करते हैं जिससे मन को शान्ती मिलती है दोस्तो यह तीन वात पित और कफ की कमी के प्रभावी ओजडी जड़ों में से एक है दोस्तो हाई बीपी का इलाज करने का प्राकरतिक तरीका जटामानसी का उप्योग है आप अपने रक्तिचाप को कंट्रोल करने और अपने शरीर को स्वस्त रखने के लिए जटामानसी का उप्योग कर सकते हैं आपके आतों के स्वास्ते के लिए जटा मांसी बहुत ही फाइदेमंद है आयरुवेदिक लेक्टेस्यूप होने के नाते जटा मांसी पूरे पाचन तंत्र को साहिता प्रदान करता है यदि आपको गेस या फिर पेट की सुजन है तो इसके उपचार में भी जटा मांसी आप किया जा सकता है इसके लावा चिंता और तनाव अनिद्रा के सबसे बड़े कारण होते हैं जिसको हम नीन ना आना किते हैं यदि आपको सोते समय या सोने में लगातार कठिनाई हो रही हो आपको नीन ठीक से नहीं आती है तो एसी कंडिशन में भी जटा मांसी बहुत ही प् करी होता है इसके लावा दोस्तों आपकी तवचा का रंग सुधान ने और उसे चमकाने के लिए भी जटा मांसी का उपयोग किया जता है या पूरी तवचा के लिए एक टोनिक होने के कारण या फटी एडियो गाम उजली वली तवचा चकत्ते के कारण जलन जीवानों संक करमन और दात को ठीक करती है इसके लावा दोस्तों यह अधभूत आयुर्वेदिक चड़ी बुटी केंसर के प्रभाव को कम करने में भी काफी ज्यादा बेनिफिशल मानी जाती है अब दोस्तों कुछ खास बात दोस्तों इस जड़ी बुटी के सेवन से किसी भी प्रकार क दूस प्रभाव नहीं होते हैं मरीजों को अति सव्वेदन शेल प्रक्रियाए होती है गरपती एस्तनपान करा रही महिलाओं को इसका सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि इन विश्यों पर जटा मानसी के अध्यनों में अभी कमी की गई है यानि प्रेग्नेंस अ उनको इसको उप्योग नहीं करना चाहिए इसके अलावा जटा मानसी की अधिक खपच से उल्टी, दस्त और पे डर्ध हो सकता है जटा मानसी आवशक तेल आख में जलन कर सकता है इसके अलावा यदि इसे अतिरिक्त मातरा में लिया जाए ज्यादा मातरा में इसका यूज किया जाए तो इससे मुत्र सम्मंदित समस्याएं आपको देखने को मिल सकती है अधिक मातरा में इसका सेवन करने से उल्टी की शिकायत हो सकती है तो दोस्तों यही थी संपूर्ण जानकारी, जटा मांसी के चमतकारी फाइदे और कुछ साउधानियों के बारे में, उमिद करता हूँ आपको मेरी यह वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी अगर वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें, और अगर आप लोग नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जवर दोबाए धन्यवाद दोस्तों